हाई एवरिवन और वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल अन्वोक्सिंग हैपिनस मेरा नाम है प्रैंका और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक छोटा सा हॉल वीडियो जिसमें मैं आपके साथ शेयर करूंगी दो फीडिंग कुर्ती और एक नाइटी तो चलिए स्था राउंड इसका नेक है और इस तरह से आपको 3-4 स्लीव मिल जाती है प्योर कोटन इसका फैब्रिक है छोटे-छोटे सी यहां पर प्लेट स्वनी हुई है और यहां पर आप देख पा रहे होंगे दोनों साइड आपको जिप मिल जाती है तो यह कुर्ती आप ड्यूरिंग इसी भी पहन सकते हैं और उसके बाद आप बेबी को फीड करवाने के लिए भी इनका यूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें दोनों साइड आपको इस तरह से फीड करवाने के लिए जिप दी हुई है इसका फैब्रिक है प्योर कोटन और प्योर कोटन होने की वज़े से यह इसका हॉल वीडियो भी आपके साथ शेयर किया था और इसका भी मैंने काफी बार इसको वाश किया है और इसका कलर बिलकुल एज़ेज है वह वीडियो नहीं देखा तो आप देख सकते हो वह वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो यह है आ पिंक और येलो का कॉंबिनेशन मिल जाता है इस पर इसको मैंने जीओ से बाइ किया था और इसमें भी आपको दोनों तरफ इस तरह से जिप मिल जाती है और स्टिचिंग काफी ज्यादा अच्छी है बाहार से पता भी नहीं चलेगा कि इसमें इस तरह कि कोई जिप दी हुई है क्योंकि यहां पर जो आपकी जिप है ना इसके यह जो बैल्ट बनी होई है इसके पीछे हाइड हो जाती है तो इस तरह से आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपकी जो जिप है ना वो इस तरह से हाइड हो जाती है तो आप फीड करवाने के बाद बापस से इसको हाइ कर सकते हैं तो इस तरह से इस कुर्टी का बिल्कुल ऐसे भी पता नहीं चलेगा कि यह फीडिंग कुर्टी भी है और यहां पर आप वेस्ट पर देखोगे इस तरह से डिजाइन के साथ आपको बैल्ट मिल जाती है और काफी सारी कुर्टी ऐसी होती है जिसमें बस एक इस तरह से आपको 3-4 स्लीव मिल जाती है और पूरा लुक आप देख पाओगे ट्राइओन में और यह काफी लोंग कुर्टी है और मेरी हाइट है पांच पूट चार इंच नेक्स्ट मेंने इस तरह की एक नी लेंथ नाइटी ओर्डर की थी और यह काफी ज्यादा लोंग है बिल्कुल घुटनों तक आ रही है एक्चली मेरी जो टी-शिर्ट थी ना वो काफी ज्यादा चोटी हो गई थी और अभी मेरा प्रिगनंसी का सेवंथ है तो इसलिए ना मैंने थोड़ी लोंग में मुझे टी-शिर्ट लेनी थी लेकिन मुझे लगा कि चलो मैं कोई इस काम से मुझे नाइन्थ मंद तक भी यह आ जाएगी और काफी अच्छा इसका मैटीरियल है और आप इस पर प्रिंट देख सकते हो कितना लाइट सा कलर है और प्रिंट कितना अच्छा लग रहा है चुली आज गर में बहुत जादा है और पसीने इतने जादा आ रहे हैं ख